Hello friends, welcome to Eminent Academy. तो अभी अभी हमने Kingdom-Plantae ये लेसन कंप्लीट किया है। Kingdom-Plantae ये लेसन में हमने अलग अलग डिवीजन स्टडी किए, जैसे कि Thallophyta, Bryophyta, Pteridophyta, Gymnosperm and Angiosperms. तो ये जो सारे डिविजन्स है उसके जो एग्जाम्पल्स है वो याद रखने के लिए हमें थोड़ा कॉम्प्लिकेशंस आ रहे हैं। तो ये कॉम्प्लिकेशन अवॉइड करने के लिए मैं आपके सामने कुछ ट्रिक्स लेकर आई हूँ। ये है tricks to remember Kingdom-Plantae. तो Kingdom-Plantae के ये जो सारे डिफ़िकल्ट एग्जाम्पल्स हैं उसको हम ऐसे पाँच मिनट में याद रखेंगे। वो ट्रिक्स यहाँ पे अभी हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हमने थैलोफाइटा देखा था। थैलोफाइटा में एल्गे है, तो एल्गे के ये तीन अलग-अलग पार्ट हमने देखे थे, फेयोफाइसी, क्लोरोफाइसी एंड रोडोफाइसी। तो चलो अभी ये जो फेयोफाइसी है उसके एग्जाम्पल्स याद रखने की ट्रिक्स सीखते हैं। तो ये जो फेयोफाइसी है उसको याद रखने के लिए हमें बस दो वर्ड याद करने हैं। वो दो वर्ड कौन से हैं? तो वो है सेल्फ डिफेंस, यानी कि ये जो वर्ड है उसके इनिशियल्स का यूज़ करके हम यहाँ पे एग्जाम्पल्स याद रखने वाले हैं। तो यहाँ पे देखते हैं एस फॉर सरगैसम, तो यहाँ पे मैं लिख लेती हूँ S for Sargassum, E for Ectocarpus, L for Laminaria and F for Fucus. और यहाँ पे ये जो डिफेंस है उसका जो इनिशियल है डी से होगा डिक्टियोटा। तो ये जो बाकी के सारे जो वर्ड्स है उसको जस्ट हमें एज ए ट्रिक करके याद रखने का है, ये वर्ड्स हमें काम के लिए नहीं आने वाले हैं। तो ये सेल्फ डिफेंस से हमें क्या मिला, S for Sargassum, E for Ectocarpus, L for Laminaria, F for Fucus and D for Dictyota. अभी ये जो क्लोरोफाइसी है उसके एग्जाम्पल्स याद रखने के लिए मेरे पास दो ट्रिक है, तो उसमें से पहली ट्रिक यूज़ करते हैं। यहाँ पे आपको एक ही सेंटेंस याद रखना है और वो है US has very clean colleges. ये जो सेंटेंस है उसका जो ये जो यू है ये यू से स्टार्ट होगा Ulothrix, S for Spirogyra, V for Volvox, C for Chara and second C is for Chlamydomonas. तो यहाँ पे हमें याद रखना है US has very clean colleges, इसमें से जो यू है U for Ulothrix, S for Spirogyra, V for Volvox, C for Chara and C for Chlamydomonas. अभी हम दूसरी ट्रिक देखते हैं। तो दूसरी ट्रिक है क्लास कार एस यू वी। तो यहाँ पे C for for Chara, C for Chlamydomonas, यहाँ पे ये जो एस है S for Spirogyra, U for Ulothrix and V for Volvox. अभी ये जो रोडोफाइसी है, रोडोफाइसी के एग्जाम्पल याद करने के लिए यहाँ पे फिर से दो ट्रिक है। तो यहाँ पे वो जो फर्स्ट सेंटेंस है वो है प्यारी गुड़िया प्यारी गुड़िया। तो यहाँ पे पी फॉर पॉलीसाइफोनिया लिखेंगे हम, जी फॉर गैलेडियम। अभी यहाँ पे ये जो सेकेंड पी है ये पी से स्टार्ट होगा Porphyra and G for Gracilaria.
रोडोफाइसी को याद करने के लिए यहाँ पे और एक ट्रिक है, यहाँ पे हम ये वर्ड यूज़ कर सकते हैं P G P G. P G P G यानी कि जैसे कि पेइंग गेस्ट, पेइंग गेस्ट ऐसे भी हम कह सकते हैं, या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन जो होता है उसको भी हम पीजी कहते हैं। तो यहाँ पे ये पी से हम लिख सकते हैं पॉलीसाइफोनिया, ये जी से होगा गैलेडियम, पी से है पोरफायरा एंड ये जी से है ग्रेसिलेरिया। इस तरह से हमने एल्गे के सारे एग्जाम्पल्स याद कर लिए हैं। अभी हम जाते हैं ब्रायोफाइटा की तरफ। ब्रायोफाइट्स को याद रखने के लिए जो ट्रिक है वो वेरी वेरी इजी है। तो यहाँ पे सेंटेंस आपको याद रखने का है, सबसे पहले जनवरी, फरवरी, मार्च। तो वो तो सीक्वेंस में ही आता है, उसमें आपको कुछ याद ही रखने की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें से ये जो एस है, एस फॉर स्फैग्नम, यहाँ पे एक्चुअली ये एस साइलेंट है बट हमें याद रखना है, इसलिए यहाँ पे मैं स्फैग्नम ऐसे बोलती हूँ, फैग्नम ऐसे नहीं कहूँगी। अभी इसके बाद जो ये पी है, ये पी से होगा पॉलीट्राइकम। अभी यहाँ पे जैसे एक्चुअली कुछ भी नहीं है बट सेंटेंस ये ट्रिक याद रखने के लिए यहाँ पे मैंने यहाँ पे बीच में जनवरी को डाल दिया है। अभी F for Funaria, M for Marchantia. देखो मार्केंशिया को याद रखना कितना आसान है, मार्च मार्केंशिया। तो इस तरह से सबसे पहले जनवरी, फरवरी, मार्च, S for sphagnum, P for Polytrichum, J कुछ भी नहीं है, F for Funaria, M for Marchantia. अभी आते हैं हम टेरिडोफाइट की तरफ। तो टेरिडोफाइट के जो एग्जाम्पल्स है वो मोस्ट डिफ़िकल्ट एग्जाम्पल है और उसको याद रखने के लिए जो ट्रिक है वो सबसे ज़्यादा आसान है। तो वो क्या है, प्लीज़ पढ़ो, जो हमारे टीचर्स का फेवरेट सेंटेंस होता है, प्लीज़ पढ़ो। बट यहाँ पे ये प्लीज़ लिखते वक्त यहाँ पे मैंने लास्ट में ई नहीं लिखा है, P L E A S इतना ही लिखा है, तो वो बस आपको याद रखना होगा। तो यहाँ पे ये जो पी है ये पी से स्टार्ट होगा सिलोटम। फ्रेंड्स अभी यहाँ पे ये पी सिलोटम ऐसे मुझे याद रखना होगा, एक्चुअली इसका प्रोनाउंसिएशन सिलोटम है बट ट्रिक है, तो यहाँ पे ये मैं पी सिलोटम ऐसे पढ़ूंगी। Second one is Lycopodium, E is for Equisetum, A is for Adiantum and S is for Selaginella या सैल्विनिया। यहाँ पे ये जो पढ़ो का पी है ये पी से स्टार्ट होता है टेरिस, तो यहाँ पे मैं इसको पिटेरिस ऐसे कहूँगी बिकॉज ये जो पी है वो साइलेंट है बट ट्रिक है, तो याद रखने के लिए हम उसको पिटेरिस ऐसे याद रखेंगे। डी से होगा ड्रायोप्टेरिस। तो ये जो बीच के जो वर्ड्स है वो बस ऐसे ही याद रखने के लिए हमने लिए थे। अभी ये जिम्नोस्पर्म्स के एग्जाम्पल्स याद करने के लिए तो बहुत ही आसान एग्जाम्पल यहाँ पे मैंने लिया है, बहुत ही इजी सेंटेंस मैंने लिया है, तो वो है सब पियो चाय कॉफ़ी। यहाँ पे जो एस है ये एस से स्टार्ट होता है सेकोइया, पी से स्टार्ट होता है पाइनस, ये सी से स्टार्ट होगा साइकस, जो दूसरा सी है ये दूसरे सी से स्टार्ट होगा सेरडस।
सेरेडस। तो इस तरह से हमने जिम्नोस्पर्म के एग्जाम्पल्स भी याद कर लिए। देखो कितनी आसानी से याद कर लिया हमने सब। पियो चाय coffee, S for Sequoia, P for Pinus, C for Cycas, C for Ceradas. तो इस तरह से ये लेसन के जो सारे एग्जाम्पल्स है जो हम लोगों को बहुत डिफ़िकल्ट लग रहे थे वो कैसे हमने फाइव मिनट्स में याद कर लिए। देखो फ्रेंड्स, है ना आसान टिप्स, इसको हम इतनी आसानी से याद रख सकते हैं। बस आपको क्या करना है, तो ये जो इसके इनिशियल्स हैं उसके जो कुछ अलग सेंटेंस बनाओ, फनी सेंटेंस बनाओ। ये तो मेरे ट्रिक्स थे, आप अपनी भी ट्रिक्स यूज़ कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो इसको ज़रूर लाइक कर देना, आपके फ्रेंड्स के साथ भी इसको शेयर कर देना और मेरे चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलना। Thank you.